जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। तो दोस्तों, हाल ही में आप लोग सुने होंगे कि DRDO के द्वारा कई सारे पिनाका मिसाइलों का सक्सेसफुल परीक्षण किया गया, पर इन मिसाइलों में कुछ मिसाइलों को जहां पे Pinaka mark one extended range कहा जा रहा है, तो वहीं पे कुछ मिसाइलों को पिनाका एनहांस भी कहा जा रहा है। तो ऐसे में आप लोगों के मन में यह सवाल उठ सकता है कि ये दोनों मिसाइलों में असल में डिफरेंस क्या है और Pinaka extended range missile और पिनाका एनहांस मिसाइल किस तरीके से एक दूसरे से अलग है। तो दोस्तों, डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, दोनों मिसाइलों के अंतर के बारे में जानने से पहले चलिए जान लेते हैं कि असल में हाल ही के टेस्ट में कब कब कौन कौन सा मिसाइलों को फायर किया गया। तो दोस्तों, इंडियन एक्सप्रेस के रिपोर्ट के मुताबिक हाल ही में ओडिशा कोस्ट में जो टेस्ट को आयोजित किया गया था उनमें कम से कम 25 एक्सटेंडेड रेंज पिनाका मिसाइल और 4 एनहांस 122 मिलीमीटर के पिनाका मिसाइलों का परीक्षण किया गया। दोस्तों, ये परीक्षण असल में गुरुवार मतलब 24 जून 2021 और शुक्रवार मतलब 25 जून 2021 के दिन हुआ। रिपोर्टों में यह भी जानकारी दिया गया कि पहले दिन मतलब 24 तारीख के दिन सिर्फ एक्सटेंडेड रेंज पिनाका मिसाइलों का परीक्षण हुआ और वो भी करीबन 22 ऐसे मिसाइलों को अलग अलग तरीके से फायर करके देखा गया, जबकि इसके अगले दिन कम से कम तीन पिनाका एक्सटेंडेड रेंज मिसाइलों के परीक्षण के साथ साथ चार 122 मिलीमीटर के पिनाका मिसाइलों का टेस्ट किया गया। और दोस्तों, ये जो महामारी का दूसरा लहर है, इनमें ये तीन महीने के बाद किया गया सबसे बड़े परीक्षण में से एक है। रिपोर्टों के मुताबिक इस परीक्षण के दरमियान मिसाइलों के बिहेवियर को टेस्ट करने के लिए और मिसाइलों के परफॉर्मेंस को जांचने के लिए कई तरीके के इलेक्ट्रो ऑप्टिकल सेंसर्स और रैडर्स का डिप्लॉयमेंट भी किया गया था, जिनके द्वारा मिसाइलों को बारीकी से देखा भी गया और मिसाइलों के परफॉर्मेंस को नोट भी किया गया। इवन रिपोर्टों में यह भी जानकारी दिया गया है कि जो एनहांस version का टेस्ट किया गया वो कम से कम 45 किलोमीटर के रेंज तक दुश्मनों को तबाह करने का क्षमता रखता है। दोस्तों, अब चलिए जानते हैं कि ये पिनाका मिसाइल क्या है, कब इसे बनाया गया था और इसका कितना वेरिएंट है और ये जो दोनों वेरिएंट का टेस्ट किया गया इनमें क्या अंतर है। तो दोस्तों, पिनाका को असल में मिसाइल नहीं बल्कि रॉकेट बोला जाता है और इसे बेसिकली मल्टी रॉकेट लॉन्चर में ही काउंट किया जाता है और ये टोटली इंडिया के Defence Research and Development Organisation मतलब DRDO के द्वारा Indian Army के लिए बनाया गया है। पिनाका मिसाइल के मार्क वन version करीबन 40 किलोमीटर रेंज वाला multi barrel rocket launcher system है, जबकि इसका मार्क वन enhanced version या फिर extended range mark one version असल में 60 किलोमीटर रेंज वाला मिसाइल है और ये मिसाइल एक साथ सिर्फ 44 सेकंड में ही 12 हाई एक्सप्लोजिव रॉकेटों को सेल्वो में फायर कर सकता है। दोस्तों, इन रॉकेटों को Tatra द्वारा निर्मित ट्रक के ऊपर माउंट किया जाता है, जबकि दोस्तों इन रॉकेटों को Kargil के लड़ाई में भी दुश्मन के ठिकानों को ध्वस्त करने के लिए इस्तेमाल किया गया था। Kargil के लड़ाई के दरमियान पिनाका रॉकेटों ने बाखूबी अपना रोल निभाया और पहाड़ी के चोटियों में छुपे हुए दुश्मनों के ठिकानों को पिन पॉइंट एक्यूरेसी के साथ ध्वस्त भी किया। और दोस्तों, इस घटना मतलब Kargil के लड़ाई के सक्सेस के बाद बड़े मात्रा में इन रॉकेटों को Indian Army में भी शामिल किया गया। 2014 के कुछ रिपोर्टों के मुताबिक लगभग सालाना 5000 ऐसे मिसाइलों को इंडिया द्वारा निर्माण करने का क्षमता है और इन मिसाइलों के अपग्रेडेड और ज्यादा लंबे दूरी तक मार्क करने वाले मिसाइलों के ऊपर भी India द्वारा काम किया जा रहा है, जबकि 2019 में इन मिसाइलों के अपग्रेडेड और लॉन्ग रेंज में टारगेट करने वाले मिसाइलों का भी परीक्षण किया गया, जिसका रेंज करीब करीब 90 किलोमीटर तक था। दोस्तों, इसके डेवलपमेंट के इतिहास को भी देखा जाए तो ये काफी लंबा है। Pinaka missile Indian Army में शामिल होने से पहले Indian Army के द्वारा सोवियत यूनियन के द्वारा डेवलप किया हुआ बी एम ट्वेंटी वन ग्राड लॉन्चरों को बड़े मात्रा में इस्तेमाल किया जाता था और 1981 में डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ से Indian Army के लॉन्ग रेंज आर्टिलरियों के रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए ही नए सिस्टमों के इंट्रोडक्शन का इरादा बनाया गया था और 1983 में ये डिसाइड किया गया कि Indian Army के रिक्वायरमेंट को देखते हुए 1994 के बाद करीबन सालाना एक रेजिमेंट ऐसे मिसाइलों का आवश्यकता है। और दोस्तों, इसी वजह से 1986 से ही पिनाका मिसाइलों के डेवलपमेंट का काम शुरू किया गया और इसे दिसंबर 1992 में संपूर्ण कर लिया गया। दोस्तों, फिलहाल अगर इन मिसाइलों के वेरिएंटों को देखा जाए तो सबसे पहले पिनाका मार्क वन ही सर्विस में आया, जबकि इसके बाद मार्क वन एनहेंस्ड मतलब एक्सटेंडेड रेंज मार्क वन मिसाइलों के ही डेवलपमेंट का काम शुरू किया गया, जबकि इसके अलावा मार्क टू वर्जनों को लेके भी कहा जाता है कि इसका परीक्षण संपूर्ण हो चुका है और इसे भी आर्म फोर्सेस में शामिल किया जा रहा है। विकिपीडिया के एक रिपोर्ट के मुताबिक पिनाका मार्क टू जो कि 90 किलोमीटर रेंज वाला रॉकेट है, यह ऑलरेडी इंडियन आर्म फोर्सेस में सर्विस में आ चुका है और हाल फिलहाल में ही आर्मी के द्वारा तीन रेजिमेंट के पिनाका मार्क वन और छह रेजिमेंट के पिनाका मार्क टू मिसाइलों के ऑर्डर दिया गया है, जिसे एल एन टी और टाटा ग्रुप के द्वारा निर्माण किया जा रहा है। दोस्तों, इन सर्विसेबल वेरिएंट के अलावा DRDO के तरफ से कुछ एडवांस और आधुनिक वेरिएंट के ऊपर भी काम किया जा रहा है, जिनमें गाइडेड पिनाका नामक एक रॉकेट सिस्टम भी है जो संभावित 75 किलोमीटर रेंज का हो सकता है और ये अंडर डेवलपमेंट है। जबकि इसके अलावा पिनाका मार्क थ्री के ऊपर भी काम किया जा रहा है जो 120 किलोमीटर के रेंज के रॉकेट सिस्टम होगा। और दोस्तों, इन सभी सिस्टमों से अलग है पिनाका ईआर या फिर एनहांस रेंज पिनाका रॉकेट। और दोस्तों, ये बाकी सभी वेरिएंट से अलग है और ये एक 122 मिलीमीटर रॉकेट सिस्टम है। रिपोर्टों के मुताबिक मार्क वन हो, मार्क टू हो या फिर मार्क थ्री, इवन इनके जो मार्क वन एनहांस है ये भी एक 214 मिलीमीटर के मल्टी बैरल आर्टिलरी या रॉकेट लॉन्चर सिस्टम है, जबकि एनहांस पिनाका या पिनाका एनहांस इससे काफी आकार में छोटा और लगभग लगभग इसके आधा डायमीटर मतलब 122 मिलीमीटर के डायमीटर वाला सिस्टम है। दोस्तों, अगर सभी सिस्टमों के रेंज को कैलकुलेट किया जाए तो आपको पता चलेगा कि पिनाका रॉकेट सिस्टमों के मार्क वन वर्जन का रेंज करीब करीब 37.5 किलोमीटर और मार्क वन एनहांस या फिर एक्सटेंडेड रेंज मार्क वन का रेंज 45 किलोमीटर के आसपास है। वहीं पे मार्क टू रॉकेट इससे थोड़ा अधिक रेंज करीब करीब 60 किलोमीटर रेंज वाला रॉकेट है, जबकि अंडर डेवलपमेंट गाइडेड पिनाका का रेंज 75 किलोमीटर और मार्क थ्री के रेंज 120 किलोमीटर है। पर इससे इतर आकार में छोटे होने के बावजूद पिनाका ईआर या एनहांस रेंज पिनाका करीबन 40 किलोमीटर रेंज वाला रॉकेट सिस्टम है। इवन खाली इसके डायमीटर में ही फर्क नहीं बल्कि पिनाका रॉकेट सिस्टमों के लंबाई में भी काफी अंतर है। दोस्तों, रेंज को देखते हुए रॉकेट सिस्टमों के लेंथ में भी काफी ज्यादा अंतर है और रिपोर्टों के मुताबिक ये लेंथ 4.95 मीटर मतलब 16 फीट 9 इंच से शुरू करके 7.2 मीटर मतलब करीब करीब 23 फीट 7 इंच तक है। दोस्तों, इन सिस्टमों के आकार और इसके रेंज को अलग रखते हुए चलिए अब जानते हैं इन सिस्टमों के इफेक्टिविटी कितना है, मतलब दुश्मन के ऊपर ये कितने ताबड़तोड़ हमला कर सकता है और इससे दुश्मन को कितना ज्यादा नुकसान हो सकता है। तो दोस्तों आपके जानकारी के लिए बता दूं कि ये जो सिस्टम है ये काफी ज्यादा तेज गति से दुश्मन के ऊपर हमला कर सकता है। टोटल सिस्टम के जो लॉन्चर है, मतलब एक ट्रक में रॉकेटों को लॉन्च करने के लिए करीबन 12 बैरल्स लगा हुआ होता है, जिनके द्वारा सिर्फ 44 सेकंड में सभी के सभी मिसाइलों को या रॉकेटों को फायर किया जा सकता है। इवन ये जो ट्रक के ऊपर माउंटेड सिस्टम है ये काफी फ्लेक्सिबल भी है और 55 डिग्री के एलिवेशन में ये ऊपर नीचे हो सकता है और करीबन 90 डिग्री के एंगल में ये दोनों तरफ घूम भी सकता है। दोस्तों पिनाका सिस्टमों को बैटरीज में डिवाइड किया जाता है और रिपोर्टों के मुताबिक हर एक बैटरी में करीबन बहत्तर रॉकेट्स रहता है और एक लॉन्चर में 12 रॉकेटों के काउंट को अगर जोड़ा जाए तो आपको पता चलेगा कि एक बैटरी में करीबन छह ऐसे लॉन्चर्स होता है। दोस्तों इन रॉकेटों के वॉरहेड को भी देखा जाए तो आपको पता चलेगा कि ये कम से कम 100 किलोग्राम और अधिक से अधिक 250 किलोग्राम के वॉरहेड को लेके उड़ान भर सकता है, जबकि इन रॉकेटों को माउंट करने के लिए जिन ट्रकों का इस्तेमाल किया जाता है वो भी काफी हाईली इफेक्टिव ट्रक है जो करीबन 800 किलोमीटर के रेंज में ऑपरेट भी हो सकता है और कई तरीके के डिफरेंट टेरेन में भी इस्तेमाल हो सकता है। एक तरफ जहाँ पे ये रॉकेट मार्क 4.7 के रफ्तार से, मतलब करीबन ध्वनि के रफ्तार से पांच गुना रफ्तार से ट्रैवल कर सकता है, तो वहीं पे रॉकेट को ढोने वाले ट्रक भी करीब करीब 80 किलोमीटर पर आवर के रफ्तार से ट्रैवल कर सकता है। और दोस्तों बेसिकली ये भारत अर्थ मूवर्स लिमिटेड और टेट्रा द्वारा निर्मित टेट्रा के टी एट वन थ्री और टी एट वन फाइव व्हीकल है। कुल मिला के भारत के द्वारा निर्मित पिनाका मिसाइलों के अलग अलग वेरिएंट Indian Army के लॉन्ग रेंज आर्टिलरियों के रिक्वायरमेंट को मेक इन इंडिया के द्वारा जहां पे काफी हद तक पूरा कर रहा है, तो वहीं पे भविष्य के पिनाका रॉकेटों के अन्य वेरिएंट आने वाले समय में Indian Army के भविष्य के रिक्वायरमेंट को पूरा करने के साथ साथ एक पोटेंशियल एक्सपोर्ट मार्केट में भी अपना दबदबा पैदा कर सकता है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले।
Subscribe Global Conflict and press the bell icon for future updates.
जय हिंद।